नमस्कार दोस्तों, Employee Khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यूएनए मेंबर पोर्टल का पूरा टूर आपको करवाने वाले हैं। यानी कि जैसे ही आप EPFO की वेबसाइट पर जाते हैं, अपना यूएनए नंबर और पासवर्ड डालकर एंटर होते हैं तो आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो किस ऑप्शन का प्रयोग करके आप क्या कर सकते हैं, डेट ऑफ एग्जिट कहाँ से मेंशन करेंगे, KYC कहाँ से करेंगे, एडवांस PF का पैसा कहाँ से निकालेंगे, Pension का पैसा कहाँ से निकालेंगे, PF का पैसा कहाँ से निकालेंगे, ये सारी चीज़ें जो कि आपके यूएनए मेंबर पोर्टल में होती है। इसके अलावा e nomination होता है, यूएनए कार्ड डाउनलोड का ऑप्शन होता है, पासवर्ड चेंज का ऑप्शन होता है, मोबाइल चेंज का ऑप्शन होता है, जीमेल चेंज का ऑप्शन होता है। ये सारे ऑप्शन जो है आपको कहाँ मिलेंगे, किस तरह से आप इनका उपयोग कर पाएंगे, यानी कि कुल मिलाकर जैसे ही आप EPFO के यूएनए मेंबर पोर्टल पर अपना यूएनए नंबर और पासवर्ड डालकर एंटर करते हैं तो फिर क्या एक्टिविटी आगे की होती है, आपको कहां पर कौन सा ऑप्शन मिलता है और उनका क्या उपयोग होता है, ये सारी चीजें आपको आज के इस वीडियो में यहाँ पर जानने को और देखने को मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं syes solanki, आप देख रहे हैं Employee Khabar चैनल, जहां पर आपको PF Pension, सरकारी योजनाओं से जुड़े नए लेटेस्ट अपडेट और कर्मचारियों से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर की जानकारी समय समय पर मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, जैसे ही आप अपने यूएनए अकाउंट में लॉगिन होते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको जो है मेंबर प्रोफाइल देखने को मिलती है, जिसमें आपका यूएनए नंबर, आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, यहाँ पर आपको प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन में और भी जानकारी देखने को मिल जाती है, जैसे आपका कौन सा aadhar card जुड़ा हुआ है या aadhar card नहीं जुड़ा हुआ है। यदि नहीं जुड़ा है तो आपको यहाँ पर जोड़ने की ज़रूरत होती है, आधार ई KYC करने की ज़रूरत होती है। यहाँ पर आपका पैन कार्ड का ऑप्शन आता है, पैन कार्ड का नंबर आपका दिया हुआ रहता है, पैन कार्ड जुड़ा है या नहीं ये भी जो है आप यहाँ से देख सकते हैं। बैंक का अकाउंट नंबर यहाँ पर जो है आपका दिया हुआ रहता है, आपका बैंक जुड़ा है या नहीं ये देख सकते हैं। मोबाइल नंबर कौन सा जुड़ा हुआ है वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं और ईमेल आईडी कौन सी है यहाँ पर देख सकते हैं। अब आप चाहते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ में यहाँ पर बदलाव करना तो यहाँ पर जो है पेंसिल वाले बटन पर क्लिक करके बदलाव कर सकते हैं। पैन कार्ड में बदलाव करना तो पैन कार्ड में बदलाव कर सकते हैं। यहाँ से आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर में बदलाव करना तो वो भी आप यहाँ पर जो है बदलाव कर सकते हैं। यहाँ ये जो मेनू है इसमें आपको जो है कई तरह की सर्विसेज देखने को मिलेगी। सबसे पहले मिलता है व्यू मेनू। व्यू में आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सबसे पहला है यहाँ पर प्रोफाइल। प्रोफाइल को यदि हम ओपन करते हैं तो प्रोफाइल में आपको आपका प्रोफाइल देखने को यहाँ पर मिलता है और यहाँ आपका नाम और आपका यूएनए नंबर देखने को मिल जाता है, मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी देखने को मिल जाती है। जिन भी ऑप्शन के सामने यहाँ पर आपको पेंसिल का निशान देखने को मिलता है, इन्हें चाहे तो आप यहाँ पर जो है चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको पासबुक की सर्विस का डायरेक्ट ऑप्शन देखने को मिलता है और नॉमिनेशन का डायरेक्ट ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर आपका नाम, date of birth, gender, father name, relations, international यदि वर्कर आप है तो वो भी दिखा देगा, क्वालिफिकेशन दिखा देगा, मैरिड स्टेटस दिखा देगा, आपका परमानेंट एड्रेस दिखा देगा, करंट एड्रेस दिखा देगा। इस तरह से यहाँ पर जो है आपकी प्रोफाइल आपको देखने को मिल जाती है। व्यू मेनू में ही हम आए, यहाँ पर दूसरा सेक्शन आपको देखने को मिलता है सर्विस हिस्ट्री का। तो यहाँ पर आपको जो है देखने को मिलेगा कि आपने इस पर्टिकुलर यूएनए नंबर के थ्रू कब, किस कंपनी में और कब से कब तक यहाँ पर जो है सर्विस की है। जैसे कि यहाँ पर आपकी मेंबर आईडी देखने को मिल जाएगी, आपके कंपनी का नाम देखने को मिलेगा और आपकी यहाँ पर डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या थी वो देखने को मिल जाएगा और डेट ऑफ एग्जिट क्या थी वो देखने को मिल जाएगा, यानी कि कब से कब तक आपने जो है सर्विस की ये आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। कई लोगों को यहाँ पर जो है डेट ऑफ एग्जिट और डेट ऑफ ज्वाइनिंग की भी ज़रूरत पड़ती है, तो इस तरह से व्यू वाले सेक्शन में सर्विस हिस्ट्री में आके वो यहाँ से चेक कर सकते हैं कि उनकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग कब की है, डेट ऑफ एग्जिट कब की है। इसे चाहे तो वो यहाँ से जो है डाउनलोड भी कर सकते हैं। ऐसे ही यहाँ पर व्यू वाले सेक्शन में आपको यूएनए कार्ड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यूएनए कार्ड वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो है आप अपना यूएनए कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। जिस तरह से आपका aadhar card होता है, जिस तरह से आपका पैन कार्ड होता है, उसी तरह से आप अपना यूएनए कार्ड भी यहाँ पर डाउनलोड करके रख सकते हैं, ताकि आपको आपकी बाकी की जो इन्फॉर्मेशन है वो याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़े और कार्ड पे यहाँ पर जो है आपकी सारी बेसिक जानकारियाँ दी हुई रहती है। इसे जो है आप प्रिंट आउट निकाल कर यहाँ पर आराम से अपने पास रख सकते हैं। बात करें आपके यूएनए कार्ड की तो कुछ इस तरह से आपका यूएनए कार्ड यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आपका यूनिवर्सल नंबर देखने को मिल जाएगा, जो फोटो आपने लगाई है वो फोटो आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर जो है आपको नाम देखने को मिल जाएगा, आपका फादर नेम देखने को मिल जाएगा, KYC आपकी कंप्लीट है या नहीं, यस और नो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो है पासबुक का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। पासबुक के सेक्शन पर आप क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर जो है ईपीएफ की मेंबर पासबुक के पोर्टल पर पहुँच जाते हैं और यहाँ पर अपना यूएनए नंबर, पासवर्ड और कैप्चा डाल के यदि आप लॉगिन करते हैं तो आप अपनी ईपीएफ की पासबुक देख सकते हैं, जिसमें आपको ये पता चलता है कि आपके PF अकाउंट में भी कितना पैसा जमा हुआ है, कब आपने कितना पैसा निकाला है, आपके नियोक्ता ने कितने पैसे जमा किए हैं, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पर जो है देखने को मिल जाती है। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो हमने बना रखा है जो आप जो है चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो के एंड स्क्रीन पर भी आपको वह वीडियो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से व्यू मेनू में जो चार फीचर्स होते हैं वो हमने यहाँ पर देख लिया। अगला जो मेनू होता है वो होता है मैनेज का। यहाँ पर आप पहला ऑप्शन देखने को मिलता है बेसिक डिटेल्स का। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है आपका aadhar card का नंबर देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आपको आपका नाम देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ देखने को मिल जाएगी, यहाँ पर आपका जेंडर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर जो है आपको किस कंपनी में आप एम्प्लॉय है वो भी जो है आप यहाँ पर सेलेक्ट करके देख सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ पर जो है अपनी बेसिक डिटेल में जो भी जानकारी चेंज करना चाहे वो चेंज कर सकते हैं। जैसे आप आपका नाम यहाँ पर ओरिजिनल देख पा रहे होंगे, इसमें कोई मिस्टेक है तो इसका सही नाम आप यहाँ पर इनपुट करेंगे। यहाँ पर जो है आपकी डेट ऑफ बर्थ देखने को मिल रही होगी। डेट ऑफ बर्थ में डेट ऑफ बर्थ में यदि कोई मिस्टेक है तो यहाँ पर जो है सही वाले डेट ऑफ बर्थ आप लिखेंगे और यहाँ पर जेंडर आप देख पा रहे होंगे, ये जेंडर में यदि कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पर जो है आप सही वाला जेंडर सेलेक्ट करेंगे, टिक वाले बटन पर क्लिक करेंगे और अपडेट कर देंगे। तो यहाँ पर जो है आपको आपकी बेसिक डिटेल चेंज यहाँ पर हो जाएगी। इसी तरह से मेंबर सेक्शन में आपको देखने को मिलता है एक कॉन्टैक्ट डिटेल का बटन। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से जो है आप अपना मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी चेंज कर सकते हैं। यहाँ मैनेज के बटन में आपको अगला बटन देखने को मिल जाता है KYC का। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आप पहुँच जाते हैं KYC के सेक्शन में और यहाँ से आप अपने bank kyC, अपने aadhar card KYC और अपने पैन कार्ड की KYC यहाँ पर कर सकते हैं, अपने बैंक अकाउंट को बदल सकते हैं, अपने aadhar card में बदलाव कर सकते हैं, अपने पैन कार्ड में यहाँ पर जो है बदलाव कर सकते हैं। इस तरह से आप KYC यहाँ से जो है कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है e nomination का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस e nomination वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना ई नॉमिनी जोड़ सकते हैं, यानी कि जब आपकी मृत्यु यहाँ पर होगी या आप किसी कारणवश दुर्घटनावश यदि आपकी मृत्यु हो जाती है तो आपका PF में जो पैसा रखा है वो किसे यहाँ पर मिलेगा, कितना यहाँ पर मिलेगा, वो आप डिसाइड करके e nomination यहाँ पर भर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो है आपको एक mark exit का ऑप्शन देखने को मिलता है। इस mark exit वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपनी नौकरी छोड़ने की तारीख यानी कि डेट ऑफ एग्जिट यहाँ पर जो है फुलफिल कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर अकाउंट वाले ऑप्शन में आपको एक चेंज पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस चेंज पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना पासवर्ड यहाँ पर जो है चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलेगा ऑनलाइन सर्विसेज का ऑप्शन। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि आप PF का पैसा विड्रॉल करना चाहते हैं, PF में आपका जो पैसा रखा हुआ है उसमें से पैसा निकालना चाहते हैं, तो यहाँ पर जो है आपको फॉर्म 31, फॉर्म 19, फॉर्म 10C और फॉर्म 10D का ऑप्शन देखने को मिलता है। इस पर जो है क्लिक करके आप इनमें से कोई भी फॉर्म आप यहाँ पर जो है भर सकते हैं। फॉर्म 31 आप एडवांस PF के लिए भर सकते हैं। फॉर्म 19 आप पूरा PF withdrawal करने के लिए नौकरी छोड़ने के बाद यहाँ पर भर सकते हैं। फॉर्म 10C आप Pension का पैसा विड्रॉल करने के लिए नौकरी छोड़ने के बाद भर सकते हैं। और या यदि आप Pension लेना चाहते हैं, अट्ठावन साल के बाद रिटायरमेंट के बाद आप Pension लेना चाहते हैं, तो फॉर्म 10D आप यहाँ पर जो है भर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको one member one EPF account यानी कि PF ट्रांसफ़र का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। ये ऑप्शन उन लोगों के लिए काम में यहाँ पर आता है यदि आपने पहले किसी कंपनी में यहाँ पर जॉब की है, अब आपकी जॉब यहाँ पर छूट चुकी है, आप किसी नई कंपनी में यहाँ पर काम कर रहे हैं, लेकिन अब आप अपने PF का पैसा नहीं निकालना चाहते, तो उस कंपनी में आप अपना पुराना यूएनए नंबर यहाँ पर देख सकते हैं और इस कंपनी का जो भी पैसा है, जो भी अमाउंट है, वो उस कंपनी में यहाँ पर जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ नीचे आपको जो है ट्रैक क्लेम स्टेटस का ऑप्शन देखने को मिलता है। यदि आपने PF का पैसा निकालने के लिए यहाँ पर आवेदन किया है, आपने PF का पैसा कभी निकाला है, आपने PF ट्रांसफ़र के लिए यहाँ पर जो है ऑप्शन भरे हैं, आपने फॉर्म 31, फॉर्म 19, फॉर्म 10C, फॉर्म 10D कुछ यहाँ पर भरा है, तो उसका स्टेटस आप देख सकते हैं कि कहाँ तक क्या प्रोसेस पहुँची है, वो आप यहाँ पर जो है चेक कर सकते हैं।
यहाँ आपको एक डाउनलोड अनेक्श्वर के का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, जो कि अनुलग्न से संबंधित है, ये भी जो है आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। तो इस तरह से आपका जो PF का यूएनए मेंबर पोर्टल होता है, यूएनए मेंबर पोर्टल में जो बेसिक जानकारियाँ होती है, किस ऑप्शन के थ्रू आप यहाँ पर जो है क्या कर सकते हैं, ये सारी जानकारी मैंने आपको आज के इस वीडियो में यहाँ पर बताई। इसके अलावा यूएनए कार्ड के लिए डायरेक्ट ऑप्शन यहाँ पर दे रखा है, आपके अकाउंट में कुछ सेटिंग करनी है तो डायरेक्ट ऑप्शन यहाँ पर आपको दे रखा है। तो इन ऑप्शंस की मदद से आप यहाँ पर जो है यूएनए अकाउंट में अपनी बेसिक जानकारियाँ चाहे आपको ठीक करनी हो, चाहे आपको यहाँ पर आपकी प्रोफाइल देखनी हो, सर्विस हिस्ट्री देखनी हो, यूएनए कार्ड या PF पासबुक चेक करनी हो, आपको कुछ मैनेज करना हो यानी कि आपकी बेसिक डिटेल में कोई सुधार करना हो, आपका यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल में कोई सुधार करना हो, KYC में आपको यहाँ पर कुछ बदलाव करना हो, Aadhaar card, PAN card, bank detail में कोई बदलाव करना हो, आपका नॉमिनी आपको यहाँ पर जोड़ना हो या पहले से कोई नॉमिनी है उसमें जो है आपको कोई बदलाव करना हो, mark exit यानी कि आपकी नौकरी छोड़ने की तारीख आपको खुद ही यहाँ पर डालनी हो, ऐसे सारे ऑप्शन यहाँ पर जो है आपको देखने को मिल जाते हैं। आपके अकाउंट का पासवर्ड आपको चेंज करना है या इसके अलावा आप PF का पैसा निकालना चाहते हैं, Pension का पैसा निकालना चाहते हैं, अपने PF को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, अपना क्लाइम स्टेटस की हिस्ट्री चेक करना चाहते हैं, इस तरह के सभी ऑप्शन जो है आपको यूएनए मेंबर पोर्टल पर देखने को मिलते हैं। और यूएनए मेंबर पोर्टल की मदद से आप अपने PF का पूरा बैलेंस यहाँ पर विड्रॉल भी कर सकते हैं, बैलेंस को चेक कर सकते हैं और बैलेंस का रख रखाव कर सकते हैं, अपने अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसी तरह से PF Pension सरकारी योजनाओं से जुड़े नए लेटेस्ट अपडेट और कर्मचारी से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि आपके कोई सवाल है तो हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर और टेलीग्राम पर ज्वाइन करके आप वहां पर डायरेक्ट आपके सवाल हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।